स्काय स्क्रेपर्स यानि के गगन चुम्बी इमारते आज जहां पुरे विश्व के जनसंख्या काफी तेजी से अर्बनाइल्ट हो रही है और हमारा देश भारत भी इससे अचूता नहीं है जब हमारा देश भारत 1947 में सोतंत्र हुआ था तब हमारे देश की जनसंख्या के संख्या का कुल 35% अबादी सहरों में निवास करते हैं और ये संख्या भी दिन परती दिन तेजी से बढ़ते ही जा रही है और इनाटेट नेसंस के एस्टिमेशन के हिसाब से 2030 तक हमारे देश की कुल जनसंख्या का लगभग 41% सहरों में निवास करेंगे और ऐसे में हमार शेहरों के इंफरेस्ट्रेक्टर पे काफी जादा लोड पड़ रहा है और जैसा कि आपको मालूम है कि सहर में रहने के लिए जगा काफी सिमित है और जो भी लोग सेहरों में आते हैं तो वो कोसिस करते हैं कि जहां वो नोकरी करते हैं या जहां पे उनका बिजनेस है तो नजदीक से नजदीक उनका निवास अस्थान हो और इस वज़े से आज हमारे देश की सवी सिटीज काफी कंजेस्टेड हो चुकी है और ओपन स्पेस के नाम पे कुछ भी नहीं है तो ऐसे में बहुत बड़ी जनसंख्या को एक ही लोकेशन पे बसाने का सबसे कारगर उप पाए है सकाइस क्रेपर्स और जैसे-जैसे हमारे देश में सहरी करन बढ़ रहा है वैसे-वैसे सकाइस क्रेपर्स की दिमांड भी बठते जा रही है तो आप से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए अगर वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक कुल ना भूले तो चलिए सुरू करते हैं एच बीएस स्काई लिंक जिसकी कुल हो चाहिए 300 मीटर होगी और इसमें टोटल 76 फ्रोर्स होंगे एवब ग्राउंड या एक अंडर कंस्ट्रक्शन रेजिदेंशियल बिल्डिंग है जिसको कि मुंबई के वर्ली एरिया में बनाया जा रहा है इस बिल्डिंग को बनाने वाले डेवलपर का नाम है इस बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन का काम 2015 में स्टार्ट हुआ था और 2024 तक ये बनकर तयार हो जाएगा इस बिल्डिंग को 2014 में वर्ल्स बेस्ट रेजिदेंशियल रिनोवेशन री डवलप्मेंट प्रोजेक्ट का अवर्ड मिल चुका है जो कि इंटरनेशनल प्रोपर्टी अवर्स दुबई में हुआ था और इस बिल्डिंग को इंडियन ग्रीन बिल्डिंग का भी प्रिसर्टिफिकेशन मिला हुआ है इस बिल्डिंग का निर्मान ACC कमपणी दवारा किया जा रहा है और इस बिल्डिंग में एक फ्लैट की कीमत 16 करोर रुपिय से स्टार्ट होती है ये तो था हमारे देश में बनने वाल टॉलेस्ट अंडर कंस्ट्रक्शन स्काइस के पर तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए और इस वीडियो के रिगार्डिंग कुछ भी आप कहना चाहते हैं तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईए तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नमस्कार जैहिंद